नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ganesha Astrohelp में। मैं हूं डॉक्टर दिलीप और हाजिर हूं आपके सामने लेकर मीन राशि का राशिफल, मीन लग्न का राशिफल। राशि वो होती है जहां पर हमारा चंद्रमा होता है। अगर आपके चार्ट में, आपकी कुंडली में, जैसे ये कुंडली है और जहां पर चंद्रमा है वहां बारह नंबर लिखा है, तो इसका मतलब हुआ कि आपकी राशि जो है मीन है। बारह जो नंबर है ये मीन राशि को दिखाता है। और अगर आपके पहले ही घर में, ये जो घर होता है पहला घर है, इसमें बारह नंबर लिखा हुआ है तो इसका मतलब है आपका मीन लग्न है। चंद्रमा एक राशि में ढाई दिन रहता है और लग्न हर दो घंटे बदलता है। तो आप इस तरह से समझ सकते हैं कि लग्न काफ़ी स्पेसिफिक है, हर ढाई घंटे में बदल जाता है करीब करीब। और राशि काफ़ी ब्रॉड है, बड़ी है, ढाई दिन तक रहती है, पर दोनों का अपना महत्व है। राशि से हम इमोशन देखते हैं, भावनाएं देखते हैं, सुख दुख देखते हैं। और लग्न को बुद्धि कहते हैं, इंटेलेक्ट कहते हैं, विवेक कहते हैं। विवेक के आधार पर क्या होगा, क्योंकि कई बार चीज़ें अलग-अलग होती हैं। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति बहुत कठिन एक्सरसाइज कर रहा है, बहुत हार्ड वर्क कर रहा है, तो मन को हो सकता है तकलीफ हो रही हो, पर बुद्धि के तौर पर वो सही है, क्योंकि उससे लाभ होने वाला है शरीर को, स्वास्थ्य को। आप इस तरह भी समझ सकते हैं। वैसे ये वीडियो मैं दूसरी बार बना रहा हूँ। पहली बार जब मीन राशि के लिए मैंने बनाया तो सब कुछ बना दिया, सब हो गया, डाउनलोड भी कर दिया। उसके बाद ध्यान आया कि भाई उसमें मीन राशि में मंगल भूल गया, मैं मंगल को पूरी तरह बताना भूल गया और वो बहुत इंपॉर्टेंट था। तो इस वजह से फिर से मैं बना रहा हूँ, क्योंकि वीडियो बनाने का मकसद है कि आप लोगों को क्या होने वाला है उससे ज़्यादा क्या सावधानी बरती जाए, किस तरह से हम सभी के लिए जो मीन राशि वाले हैं किस तरह की संभावनाएं बन रही हैं और इन संभावनाओं में कहाँ, किस लाइफ के किस फील्ड का हमको ध्यान रखना है। क्योंकि भविष्यवाणी तो कुछ के लिए सही होगी ये, कुछ के लिए दो, दूसरी कुछ के लिए तीसरी, क्योंकि अलग-अलग महादशाएं आप लोगों की चल रही हैं। अब जैसे किसी की शनि की चल रही होगी तो उसके लिए शनि वाली बातें, किसी की गुरु की तो उसके लिए, किसी की बुध की। अब हम लोग भारतीय हैं तो हम जानते ही हैं इतना तो कि हाँ अलग-अलग टाइम चल रहा होता है। अब पंडित जी के पास जाते हैं, वो कहते हैं आपका तो राहु का समय चल रहा है और किसी का शुक्र का चल रहा है, तो दोनों की भविष्यवाणी अलग-अलग होगी। हालांकि दोनों की राशि मीन हो सकती है, पर संभावनाएं और जो सावधानियां हैं वो दोनों के लिए एक हैं, चाहे वो बड़ा आदमी हो, अमीर आदमी हो। बड़े का मतलब मेरा यहाँ से अमीर से था, हालांकि छोटा आदमी भी बहुत आदरणीय और बड़ा हो सकता है, पर सावधानियां एक ही हैं सभी के लिए।
तो अगर हम इस चार्ट को देखते हैं तो ये आपके महीने का चार्ट है और खुश खबरी ये है कि आपके लिए बड़ा अच्छा समय आ रहा है। जितनी भी बारह के बारह राशियां हैं उनमें से एक आपकी राशि, मतलब सबसे भाग्यशाली समय आपके आ रहा है। क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी बात बता देता हूं मैं आपको कि दसम का स्वामी दस में बैठा है धर्म ध्वजा योग बनाकर और हंस नाम का महापुरुष योग बनाकर। उसमें वो वक्री चल रहा था, तो पिछले समय से थोड़ा सा कार्य में दिक्कत, उतना मेहनत का फायदा नहीं हो रहा, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ रही है, फालतू की भागदौड़ भी थोड़ा बहुत हुई होगी, क्योंकि गुरु हैं तो अपनी राशि में, हैं तो हंस महापुरुष योग में, हैं तो धर्म ध्वजा योग में, पर वक्री हैं। अब वो डायरेक्ट होने वाले हैं तेरह तारीख से, तो बहुत बहुत बधाई हो आपको, बहुत अच्छी बात। एक बात। दूसरा, शनि का गोचर जो तृतीय भाव में है वो भी शुभ माना गया है और बोलते हैं अगर शनि शुभ है तो सब शुभ है। शनि सबसे इंपॉर्टेंट है, उसके बाद राहु। तो आपके लिए शनि भी शुभ है, पर वो भी वक्री चल रहे हैं काफी समय से, काफी समय से वक्री चल रहे हैं। इस महीने के एंड में वो भी डायरेक्ट हो रहे हैं। दो बड़ी खुशखबरी, बहुत बड़ी खुशखबरी है। इन पर अलग से वीडियो बनाया जा सकता है वैसे कि जब ये डायरेक्ट होंगे तो इनका क्या इफेक्ट होगा। राहु के ऊपर मैंने पहले ही बना दिया है कि आपके लिए राहु भी ऑस्पिशियस हो रहे हैं और भी ऑस्पिशियस हो रहे हैं, ये भी अच्छे हैं क्योंकि अपनी मिथुन राशि में है, और भी ऑस्पिशियस हो रहे हैं और तीसरे भाव में जा रहे हैं, अपने उच्च की राशि में जा रहे हैं और तीसरे भाव में राहु का गोचर लग्न से, चंद्रमा से ऑस्पिशियस माना गया है, शुभ माना गया है। तो उसे आप अलग से जरूर देखें, क्योंकि सिर्फ राहु पर ही अलग से एक वीडियो हो सकता है, सिर्फ शनि पर भी एक अलग से वीडियो हो सकता है, पर मैं यहाँ पर बहुत ही संक्षेप में बताने की कोशिश करूंगा। हर ग्रह को हम लेंगे, उसकी सारी दृष्टियां लेंगे और क्या सावधानी बरत सकते हैं, और फिर उसका जो कंक्लूजन होगा वो भी ले लेंगे। और कुछ लोग कहते हैं कि भाई एकदम से बता दीजिए कि ये होगा, तो वो तो आपकी जन्मपत्री पर ही देखकर बताया जा सकता है। और जो कहता है कि हाँ आ, ऐसा बताया जा सकता है, तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आपकी जन्मपत्री का बड़ा महत्व है। इसीलिए तो हमारी माताएं, पिताजी या घर वाले जैसे ही बच्चा रोता है कि भाई टाइम देखो, टाइम देखो, क्या समय हुआ है। इंडिया में तो ट्रेडिशन था, अब भी है कि समय का बड़ा महत्व है, और अगर उसका महत्व ना होता तो फिर लोग इस तरह बैठते ही क्यों घड़ी लेकर कि क्या समय हुआ है। और राशि की बात करें तो भाई देखिए कल कितने सारे लोगों की होगी, कोई दस साल पहले जन्म लिया है, कोई पाँच साल पहले, कोई एक साल पहले। चंद्रमा तो बड़ी तेजी से घूमते रहते हैं, हर ढाई दिन बाद घूम जाते हैं, तो कितने लोगों की मीन राशि होगी, बच्चों की भी, जवान की भी, बुढ़ों की भी, और बीच के लोगों की भी, और भारत के देश में, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, रशिया में, और कजाकिस्तान में, आर्मेनिया में, यूरोप में, जर्मनी में, कितने सारे देश हैं, कितने लोगों की होगी, तो कैसे सबका एक हो सकता है? क्योंकि सभी का जन्म का समय अलग है, जन्म का स्थान अलग है, उसी के अकॉर्डिंग ग्रह नक्षत्र भी अलग हैं। पर एक ओवरऑल आइडिया हमको मिलता है, एक ओवरऑल कि हाँ भाई इस फील्ड का थोड़ा सा ध्यान रखना है इस महीने और इस तरह का ध्यान रखना है, वो ही असली चीज़ है। बाकी आपके योग बहुत अच्छे हैं। अगर कहा जाए कि कुछ लोग की किस्मत खुलोगी, कुछ लोगों का इस टाइम भाग्य साथ देगा, या कहा जाए कि कुछ लोगों की लॉटरी भी लग जाए, या कुछ लोगों का भाग्य परिवर्तन, करोड़ों आ जाएं, कहने के लिए एक, एक सिंबॉलिज्म है कि पैसा आ जाए, धन आएगा, लक्ष्मी तो आएगी आएगी, तो वो सारी बातें कुछ लोगों के लिए सत्य होने ही वाली हैं। और अगला डेढ़ साल कह सकते हैं डेफिनेटली, उससे आगे भी आप करीब एक डेढ़ साल आपका बहुत अच्छा जाने वाला है जहां तक गोचर की बात है। तो शुरुआत करते हैं, आ, सबसे पहले बात करते हैं गुरु की, क्योंकि ये मेन इंपॉर्टेंट है, ये मेन अच्छी खबर है आपके लिए कि गुरु आपके जो लग्न के स्वामी, लग्न क्या है आपकी प्रतिष्ठा, लग्न क्या है आप, आपका ऑरा, आपकी दुनिया में जगह, आप कैसे हैं, कैसे लोग आपको सुनते हैं नहीं सुनते हैं, आपकी बात मानते हैं नहीं मानते हैं, आपका सेंस ऑफ लिविंग क्या है, आप कैसे अपने आप को समझते हैं, कैसे दूसरे लोग आपको आ, मानते हैं, उसमें भी लग्न का रोल आता है। लग्न तो वो बकरी था और अब मार्गी हो रहा है। बकरी का मतलब होता है थोड़ा सा ऐसा नहीं जैसा होना चाहिए, तो शब्दों से ही पता लग रहा है कि जैसा नहीं होना चाहिए वैसा था और जैसे होना चाहिए वैसा हो रहा है। तो बहुत अच्छी खबर है। इससे क्या-क्या हो सकता है, एक तो आपके स्वास्थ्य में सुधार आएगा, आपका एटीट्यूड काफ़ी अच्छा रहेगा, आपकी बुद्धि बहुत अच्छी तरह से काम करेगी, आप निर्णय सही ले पाएंगे, कार्य में आपको प्रतिष्ठा मिलेगी, फेम मिलेगा, उच्च पद की प्राप्ति हो सकती है। और तो और कोई लॉटरी सट्टा कुछ अगर शेयर इस तरह का भी आपने कुछ किया है, कभी कुछ लिया है, तो उसके भी पैसे आपको बढ़ सकते हैं। अचानक से कोई अच्छी खबर आ सकती है। सिर्फ गुरु इतना करेंगे क्योंकि गुरु इन सबके कारक हैं। बच्चे भी आपके लाइफ में अच्छा करेंगे। गुरु धन के कारक हैं, द्वितीय भाव से धन के, फैमिली के कारक हैं, पंचम भाव से बच्चों के क्रिएटिविटी के कारक हैं, नवम भाव से भाग्य और गुरु के कारक हैं, और ग्यारहवें भाव से लाभ और फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर, इच्छाओं की पूर्ति, अवार्ड्स, उन सब के कारक हैं। तो वो अपनी ही राशि में होकर डायरेक्ट हो रहे हैं, तो बहुत बड़ी खबर आपके लिए। इसके साथ साथ गुरु की दृष्टियां अगर देखें तो द्वितीय भाव पर दृष्टि है, बहुत सुबह धन आएगा, पैसा आएगा। खासकर कि अगर आप रियल एस्टेट में हैं, मंगल से जुड़ी हुई किसी चीज़ में हैं, तो खासकर उसमें लाभ हो सकता है। स्पोर्ट्स में है, पुलिस में है, मिलिट्री में है, और सर्जन है, या फिर किसी भी तरह का ऐसा काम है जहाँ पर मेटल्स यूज होती हैं, फायर यूज होती है, नुकीली चीज़ें यूज होती हैं। इसके अलावा अगर आप प्रोफेसर हैं, आप पंडित हैं, आप एस्ट्रोलॉजर हैं, आप किसी तरह की एजुकेशन देते हैं, आप कोई कंसल्टेंट हैं, तब भी आपके लिए आप बैंक में हैं, तो तेरह तारीख के बाद समय खासा आपके लिए अनुकूल होने वाला है जहां तक गोचर का सवाल है। अगर जन्मपत्री में अच्छे योग हैं, अगर जन्मपत्री में दम है, अगर जन्मपत्री में अच्छी दशा महादशा चल रही है तो ये हंड्रेड परसेंट होगा। याद रखिए, गोचर एक खिड़की की तरह है। खिड़की की तरह मतलब एग्जाम्पल के रूप में कि रोशनी तो जन्मपत्री ही है, सब कुछ जन्मपत्री ही है, सब कुछ, सब कुछ हंड्रेड परसेंट। पर आप उसको रोशनी की तरह मान लीजिए और गोचर सिर्फ खिड़की की तरह है। गोचर सिर्फ रास्ता देता है। अब गोचर ने भाग्य को रास्ता दिया, धन को रास्ता दिया, पैसे को रास्ता दिया, उच्च पद को रास्ता दिया, फेम को रास्ता दिया। तो अगर उधर से फेम आ रहा है, पैसा आ रहा है, उच्च पद आ रहा है, तब तो वो अंदर आ पाएगा। अगर वहां से आ ही नहीं रहा है तो फिर खिड़की खोली हो या बंद हो, खिड़की का कोई रोल नहीं है। पर हाँ, अगर वहां से आ रहा है और खिड़की बंद है तो आपको वेट करना पड़ेगा जब तक कि अच्छा गोचर नहीं आता। जैसे अच्छा गोचर आएगा तो हम कह सकते हैं हाँ भाई, जैसे शादी का कुंडली में योग है, दशा महादशा शादी को दिखा रही है, तो जब गोचर आएगा कहेंगे भाई इस समय में शादी हो सकती है। यही रोल गोचर का होता है। तो ये गोचर धन को दिखा रहे हैं, उन्नति को दिखा रहे हैं, पैसे आने को दिखा रहा है, खासकर कि तेरह तारीख के बाद। हालांकि भाग्य की थोड़ी सी आंख मिचोली चलेगी, मतलब आप एक्शन सही लेंगे, आप धन भी आएगा, सब कुछ आएगा, पर भाग्य थोड़ा सा आ, रहेगा दस तारीख से तेरह नवंबर तक, क्योंकि मंगल वक्री हैं। मंगल वक्री हैं पर अपनी ही राशि में है इस महीने, तो अपनी ही राशि में कोई भी ग्रह वो अच्छा रिजल्ट देता है। तो धन आएगा तो सही, पर कुछ अनप्रेडिक्टेबल वे से आएगा और थोड़ा सा हार्डवर्क रहेगा तेरह नवंबर तक, क्योंकि मंगल वक्री हैं और आपके धन भाव में ही बैठे हैं। मंगल पे आने से पहले गुरु की दृष्टियां पूरी कर लेते हैं। पांचवी दृष्टि की बात की, चौथी दृष्टि जो राहु पे पड़ रही है और चतुर्थ भाव पर पड़ रही है, तो घर गाड़ी बंगला खरीदने का कोई बन सकता है, आपका प्लान बन सकता है, पर डॉक्यूमेंट वगैरह में ध्यान रखना है क्योंकि राहु हैं, और माता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है। हालांकि गुरु की दृष्टि है पर केतु की भी दृष्टि है, राहु हैं। राहु तेईस तारीख तक हैं, उसके बाद आपके लिए राहु भी शुभ हो रहे हैं। आपके लिए शनि शुभ, शनि हो रहे हैं, गुरु शुभ है ही एक तरह से, पर वो बकरी थे तो डायरेक्ट हो रहे हैं, और राहु भी शुभ हो रहे हैं। तीनों मेन इंपॉर्टेंट ग्रह शुभ हो रहे हैं, तो मुबारक हो। बहुत ही अच्छा समय है जो आ रहा है। ऐसे में अगर कोई दशा महादशा आपकी योगाकारक की दशा महादशा आ जाती है और वो आपकी कुंडली में अच्छा है, तो करोड़पति क्या, आप अरबपति हो जाएं तो आश्चर्य नहीं होगा ज्योतिष के आधार पर। पर याद रखिएगा, कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, होइए वही जो राम रचि राखा। संसार कर्म प्रधान है, पर होता वही है जो ईश्वर ने रचा है। तो ईश्वर रचता किसके आधार पर है? आपके कर्मों के आधार पर है। चूंकि पिछले कर्म बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, तो इसलिए भगवान कृष्ण ने कहा है कि सिर्फ कर्म पे तेरा अधिकार है, फल पे नहीं है। क्योंकि फल पे जो पिछला कर्म है उसका इफेक्ट आ सकता है, पर कर्म पर अधिकार है, क्योंकि आने वाला जो कर्म है, आने वाला जो भाग्य है, उसका भी रचयिता तू खुद है, तेरा कर्म ही है। तो पुराना भाग्य भी इसी तरह इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो भी हमारा कर्म है। पर अगर फिलहाल कर्म नहीं किया तो भाग्य में जो है वो भी पोस्टपोन हो सकता है, मिलेगा तो ज़रूर। आप ऐसे मान लीजिए कि बैंक में आपके नाम पे पैसा है, आप लेने ही नहीं जाते तो बैंक में पड़ा रहेगा। तो जाना तो पड़ेगा, कर्म तो करना पड़ेगा, मेहनत तो करनी पड़ेगी। जिंदगी में क्या बनना है आपको खुद ही ढूंढना होगा और उसके फिर उसके लिए रास्ता भी बनाना होगा, उसके लिए चलना भी होगा। ज्योतिष तो सिर्फ रास्ता दिखा सकता है, चलना आपको ये याद रखिएगा, ज्योतिष आपको कर्म करना, मेहनत करना सिखाता है, ना कि कर्म ना करना। ज्योतिष का सही मतलब सिर्फ रास्ता दिखाना है, ये बता देना है भाई इस रास्ते पे थोड़े मुश्किल आ सकती है, पर बच के निकल के आपको ही जाना है। इस रास्ते पे थोड़ी कम मुश्किल आएगी। ज्योतिष रास्ते नहीं बदल सकता। कुछ लोग आते हैं, बोलते हैं कि भाई आप ऐसा कैरियर बता दो जिसमें मैं जाऊं और उसमें एकदम से टॉप कर दूं और मेरी लाइफ बदल जाए, मैं किस चीज़ के लिए बनाऊं। क्या हो कि ईश्वर ने यही लिखा है कि आप यहाँ थोड़ा सा इस जगह काम करेंगे, उसके बाद उस जगह काम करेंगे और उसके बाद यहाँ जाकर आप सेट होंगे, यहाँ जाकर आप अपना नाम रोशन करेंगे। तो क्या ज्योतिष ब्रह्मा का लिखा हुआ बदलेगा? नहीं बदल पाएगा। ज्योतिष ज़्यादा उसके लिए कि आप समझ पाएं कि कैसे कर्म की महिमा है, कैसे ईश्वर जो लिखता है वही होता है, और कैसे आप इस बात से धर्म, धर्मपूर्ण हों, अच्छे रास्ते पर चलना सीखें। ये ज्योतिष का मेन रोल होता है। आपको आशा दे, धर्म के रास्ते पर लेके आए, कर्म की महिमा को समझाए, वही ज्योतिष है। तो हमने गुरु के सप्तम दृष्टि को देखा, अष्टम दृष्टि को, नवम दृष्टि को अगर देखते हैं तो वो सूर्य पर पड़ रही है, छठे भाव पर पड़ रही है, बहुत शुभ है। रोग ऋण शत्रु से आपको मुक्ति मिलेगी, स्वास्थ्य में आपके सुधार होगा। अगर आपने कोई ऋण ले रखा है तो वो भी उतर सकता है, और शत्रु आपके परास्त होंगे, मतलब वो आपका कुछ कर नहीं पाएंगे, कुछ उखाड़ नहीं पाएंगे, कोशिश भी करें तब भी। इसके साथ साथ रोग ऋण शत्रु तीनों चीज़ें इसमें आती हैं। अगर आप किसी इसी तरह के प्रोफेशन में हैं, जैसे सर्विस जिसमें आप दूसरों को सर्व करते हैं, दूसरों को हेल्प करते हैं, डॉक्टर हो गए और वकील हो गए, तो काफ़ी हद तक अच्छा है। गवर्नमेंट में भी अगर आप हैं तो आप काफ़ी अच्छा करेंगे, क्योंकि सूर्य जो है अपनी राशि में है और उन पर गुरु की दृष्टि भी पड़ रही है सोलह तारीख तक। उसके बाद सूर्य यहाँ पर आएंगे, तो जब सूर्य पे आएंगे उसकी बात करेंगे। तो ये गुरु का रहा हमारा। केतु की अगर बात की जाए तो केतु धर्म ध्वजा योग में है, गुरु के साथ हैं, अपनी उच्च की राशि में बहुत अच्छे हैं। केतु पर सिर्फ राहु की दृष्टि है और किसी बुरे ग्रह की मतलब पाप ग्रह की दृष्टि नहीं है। तो एक तरह से आप अपने कैरियर में, पद में, प्रतिष्ठा में काफ़ी हद तक केतु आपके साथ हैं। केतु थोड़ा सा और ज़्यादा साथ रहें तो मछलियों को दाना आप डाल सकते हैं, भगवान गणेश की पूजा, ओम गम गणपति नमः की पूजा कर सकते हैं। वैसे आपके आ, अगर चार्ट को देखा जाए तो भगवान शिव और हनुमान दोनों की ही पूजा आपके लिए अच्छी है, और माता की पूजा भी, क्योंकि पंचम में चंद्र है, चतुर्थ में चंद्र की राशि है और नवम में मंगल की राशि है। मंगल को शिव जी से भी जोड़ते हैं और हनुमान जी से तो जोड़ते ही हैं। हनुमान चालीसा, बजरंग बाण और फिर ओम नमः शिवाय, कोई भी जो आपके मन को ज़्यादा भाए, पर भक्ति में बड़ा दम है। भक्ति से व्यक्ति के जीवन में सुधार होता है, स्वभाव में सुधार होता है, कर्म में सुधार होता है। जब आप भक्ति करते हैं तो उस परम ईश्वर के गुण आपके अंदर आने लगते हैं और वो गुणों के जरिए फिर आपके जीवन में शुभ घटनाएं भी आने लगती हैं। याद रखिए, अगर भक्ति में आप नहीं बदल रहे हैं तो कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ है, या तो आप सही समझ नहीं पा रहे हैं भक्ति को, या फिर कुछ तो गलत हो रहा है, कुछ तो है। क्योंकि जो भक्त होते हैं वो तो बड़े गुणी होते हैं, बड़े श्रेष्ठ होते हैं और उनमें ईश्वर जैसे गुण आने लगते हैं। उन गुणों की ही पूजा की जाती है, क्योंकि ईश्वर तो आ, शब्दों से परे है और कह सकते हैं कि भगवान कृष्ण ने कहा किसी भी चीज़ से परे है। यहाँ तक कि आत्मा भी, जो भी हमको दिखता है, चाहे वो शब्द हो चाहे अक्षर हो, उससे परे है, तो परमात्मा की तो बात ही क्या है। तो ये तो था गुरु का गोचर, केतु का गोचर। शनि की बात करें, मुबारक हो आपको। पहली बात तो ग्यारहवें के शनि अच्छे हैं, पर पिछले बहुत समय से बकरी चल रहे हैं तो लाभ हो नहीं पा रहा, उतना मेहनत ज़्यादा हो रही है और कई बार ऐसा भी हो रहा है कुछ नुकसान भी हो जा रहा है, कुछ लाभ भी हो रहा है, किस्मत थोड़ा सा आंख मिचोली कर रही है। और जॉब से भी कुछ लोग जैसे अगर परेशान हो तो जॉब भी मिल सकता है, अवार्ड्स भी मिल सकते हैं और इनाम भी मिल सकता है और काम भी नया लग सकता है, आय के नए सोर्स भी थोड़े बनेंगे और कई सोर्सों से धन भी आ सकता है। तीस सितंबर के बाद इसकी ज़्यादा संभावना बनेगी। वैसे तेरह सितंबर के बाद ही गुरु के मार्गी होते ही आपके जीवन में बदलाव आने लगेगा। शनि की दृष्टि लग्न पर है तो आप काफ़ी सीरियस रहेंगे, आप काफ़ी प्रैक्टिकल रहेंगे, आपकी लाइफ में चीज़ें थोड़ा रुक कर होंगी, शनि शनि पर होंगी, क्योंकि ग्यारहवें भाव के शनि शुभ फल देते हैं। शनि की साथ में दृष्टि जो है पंचम भाव पर है, जहां पर शुक्र बैठे हुए हैं और शुक्र जो हैं वो तृतीय और अष्टम भाव के स्वामी हैं। पंचम भाव पर मंगल की चौथी दृष्टि भी है, तो पंचम भाव थोड़ा सा सेंसिटिव हो रहा है। पर यहाँ पर अगर देखा जाए तो शुक्र धन के स्वामी हैं और शनि भी लाभ के स्वामी हैं। देखिए शुक्र दूसरे भाव के जो आ, कह सकते हैं कि काल पुरुष की जो कुंडली है उसके धन के स्वामी होते हैं हमेशा ही, और आपकी कुंडली में वो शनि जो है लाभ के स्वामी हैं, तो उनका आमने सामने धन का लाभ तो जरूर दिखा रहा है, धन का लाभ तो जरूर दिखा रहा है, कुछ व्यर्थ की यात्राएं भी दिखा रहा है। बच्चों को लेकर आप जो संतान है आपकी उसको लेकर बहुत ज़्यादा चिंता की बात नहीं है, पर थोड़ा सा उनका ख्याल रखना है। हो सकता है उनका थोड़ा मन भटके शिक्षा से और ज़्यादा मन उनका घूमने में, खाने पीने में, कुछ एज के अकॉर्डिंग छोटा बच्चा है तो घूमने में, खाने फिरने में, थोड़ा बड़ा है तो हो सकता है कोई नए रिलेशन की शुरुआत दोस्तों में, कुछ इस तरह की संभावनाएं बच्चों को लेकर यहाँ पर है। दसम दृष्टि जो शनि की है वो अष्टम भाव पर आ रही है और अष्टम भाव पर आपके मंगल की सातवीं दृष्टि भी है और राहु की पांचवी दृष्टि भी है। देखिए मंगल से गिने तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, और अगर राहु से गिने तो राहु यहाँ पर है एक दो तीन चार पाँच, तो मंगल की सातवीं, राहु की पांचवी और शनि की दसवीं है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, इन तीनों की दृष्टि अगर अष्टम पर आती है तो एक तो एक अचानक से कुछ इवेंट होंगे जिनकी आपने उम्मीद नहीं की थी। दूसरी, सास ससुर के साथ थोड़ा सा हो सकता है या तो उनकी तबीयत खराब हो थोड़ा बहुत, हो सकता है कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो, हो सकता है किसी वजह से आपसे उनमें कोई दूरी आए, वैचारिक या फिर फिजिकल दूरी आए। याद रखिएगा हमारा जो सारा का सारा धर्म है वो काफ़ी हद तक सांकेतिक है। दूरी किसी भी तरह की हो सकती है, विचारों की भी और फिजिकलिटी की भी। कई बार सप्तम भाव बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता है और ज्योतिषी बोलता है कि हाँ इस कुंडली में तलाक की चांसेज है, और होता क्या है सिर्फ किसी कारणों से पति और पत्नी काफ़ी दिन काफ़ी दिनों तक दूर रहते हैं, तो एक तरह का सेपरेशन हो गया। तो हमेशा तलाक ही हो जरूरी नहीं है, पर देयर इज अ सेपरेशन. वो फिजिकली हो सकता है, मेंटली हो सकता है, किन्हीं कारणों से आपस में ना बने, ये सब हो सकता है। तो आप उनका ख्याल रखें, उनकी बात माने। वैसे भी बड़ों का आदर करना हमारे धर्म में सिखाया जाता है और जीवन बड़ा अनमोल है। जो आपसे बड़े हैं उनका जीवन में कम समय बचा हो ऐसा हो सकता है, तो ऐसे में पुरानी बातों को लेकर या किसी भी बात को लेकर उनके प्रति अच्छा भाव ना रख के आप अपना भी एक कह सकते हैं बहुत अच्छा कर्म नहीं कर रहे और फिर उनका जो छोटा थोड़ा बहुत जीवन बचा है उसको सुधारने में उसकी सहायता करें, उन्हें प्रेम दें, आदर दें। और जो कुछ बातें अगर उनकी गलत भी हैं तो कौन गलत नहीं होता? मैं गलत नहीं हुआ, आप गलत नहीं हुए, या कौन ऐसा है जो कभी गलत नहीं होता? सभी लोग कभी ना कभी गलत होते हैं। आप उसको अपनी गलती की तरह लें और फिर सोचें क्या अगर आप ये गलती करें आप उसे माफ़ कर पाएंगे या नहीं। अगर खुद की गलती माफ़ कर देते हैं तो फिर अपनों की क्यों नहीं, सोचिए, है ना। इस तरह से रहेंगे तो जीवन में काफ़ी सुगमता आएगी, काफ़ी प्रेम आएगा, काफ़ी हंसी खुशी आएगी और जीवन आपको खूबसूरत लगने लगेगा। तो ये बात कर दी हमने जो अष्टम पर शनि की दृष्टि आई है, शनि की दृष्टियों की एक तरह से हमने बात कर दी। अब इसके बाद हम बात करें मंगल की, तो जो पहले वीडियो में मेरे से छूट गया था फिर से ना छूट जाए। तो मंगल है भाई दूसरे का स्वामी दूसरे में है, धन का स्वामी धन में है, तो धन तो आएगा, धन तो आएगा। और जन्म पत्री में भी अगर किसी का ऐसा मंगल होता है तो ऐसा व्यक्ति धनवान होता है, गाड़ी घर बंगला उस पर काफ़ी होता है, अपनी मेहनत से कमाता है पैसा, अपने बल पे कमाता है और स्वास्थ्य उसका काफ़ी स्ट्रांग होता है, वाणी का काफ़ी ज़बरदस्त रहेगी, जन्म का हो या लग्न में आ, इसमें आ रहा हो गोचर में। पर बच्चों के साथ थोड़ा वो मैंने इसमें काउंट कर लिया था पहले से ही, थोड़ा स्वास्थ्य में ध्यान रखिएगा उनका। जिसका जन्म का है और ट्रांजिट में भी आ रहा है तो थोड़ा सा बच्चों का ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर सिर्फ ट्रांजिट में है तो कुछ खास बात नहीं है, पर फिर भी एज ए प्रिकॉशन, क्योंकि संभावना है तो क्यों ना उसका ध्यान रखा जाए पॉजिटिविटी के साथ। और कह सकते हैं कि एक संभावना के तौर पर, उससे नेगेटिव होने के तौर पर नहीं, तब फिर इसका गलत उपयोग हो जाएगा। पॉजिटिविटी के साथ और एक संभावना ज्ञान के रूप पे, इस तरह से कि जैसे कि आपको किसी ने बताया कि भाई आगे जाकर दाईं तरफ गड्ढा है, तो आप थोड़ा संभल के चलें, उससे थोड़ा पहले ही ध्यान रखें और थोड़ा सा लेफ्ट होके निकल जाएं, तब तो फायदा है। अगर किसी ने बताया आपको भाई दाईं तरफ गड्ढा है और आप का स्टीयरिंग जो है वो ऐसे ऐसे चलता है, तो ऐसा ना हो कि गड्ढे से पहले ही गिर जाएं, फिर फायदा नहीं है। याद रखिएगा कि ज्योतिष का सही फायदा उठाएं। ज्योतिष आपको कर्म करना सिखाता है, आपको प्रयास करना सिखाता है और ये बताता है कि कर्म की कितनी महत्ता है। सब कुछ कर्म का ही रिजल्ट है, इसलिए कर्म कीजिए, कर्म कीजिए, सही गोल के लिए सही रास्ते पर दबा के कर्म कीजिए। आपका जो भविष्य है वो फिक्स है, मानता हूं, पर इतना भी फिक्स नहीं है, ईश्वर के यहाँ इतना भी फिक्स नहीं है कि हिला डुला ना जा सके। खास करके कुछ बातें, धन, ऐसा भी फिक्स नहीं है कि दो लाख ही होंगे आपके अमाउंट में, दो लाख से ज़्यादा नहीं होंगे, उसकी एक लिमिट है दो लाख से बीस लाख तो हो सकते हैं। अब दो से बीस कहाँ जाएंगे, काफ़ी हद तक आप पे। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आप करोड़पति ना बने इस तरह का, पर दो से बीस की ये लिमिट तो रहती है। ऐसा भी नहीं है कि ईंट की तरह फिक्स है। कुछ लोगों का होता है, बहुत ही कम लोगों का, जो बहुत ही महान होते हैं। जैसे गौतम बुद्ध का फिक्स था कि भाई वो तो आए ही इसलिए हैं कि ज्ञान देंगे, या भगवान कृष्ण का तो जन्म ही इसलिए हुआ था कि ये चीज वो स्पेशल वर्थ होती है आम आदमी के जीवन में अपने ऊपर तरक्की करने का, काफ़ी ऊपर तक जाने का, बीच में रहने का या नीचे रह जाने का ऑप्शन होता है। तो समझिए इस बात को और कर्म कीजिए। मंगल की अगर बात करें तो वाणी का वाणी का ध्यान रखना है। ये रह गया था, छूट गया था पहली बार जब मैंने वीडियो बनाया। वाणी बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आप वाणी का ख्याल रखते हैं, गुस्से में नहीं आते हैं, धैर्यपूर्ण निर्णय लेते हैं, तो आपके रिलेशनशिप अच्छे रहेंगे, पत्नी के साथ, दोस्तों के साथ, बिजनेस में, और आपका बिजनेस बहुत तरक्की करेगा इस महीने। कार्य में भी उन्नति हो सकती है। एक दो चीज़ आपको जो रोक रही है वो आपका गुस्सा आ सकता है अचानक से, धैर्य ना रख पाने के कारण आप कुछ ऐसा कह सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मंगल की जो सीधी दृष्टि अष्टम भाव पर पड़ रही है वही सास ससुर वाली जो बात है। इसके अलावा लाइफ आफ्टर मैरिज, मतलब पत्नी के साथ भी अगर आप उनके ऊपर कंट्रोल ना करें, उनके ऊपर हावी ना हो, आप कुछ ऐसा ना कहें, उनको समझें प्यार से, उनका सम्मान करें और गुस्से को ना लाएं। और कोई बात अगर आप सही भी है तो उसको बाद में समझाएं जब उसका उनका मूड अच्छा हो, पति के ऊपर, पत्नी के ऊपर, तो इससे आपके घर में हारमोनी बनी रहेगी। पिता का सम्मान रखें, हालांकि नवम भाव में उन्हीं की राशि है तो भाग्य को बढ़ाएगी। वक्री हो रहे हैं तो भाग्य थोड़ा ऊपर नीचे होगा, कभी लाभ कभी कम कभी ज़्यादा। तेरह नवंबर तक पर स्टिल आपके फेवर में रहेगा क्योंकि गुरु मार्गी हो रहे हैं और शनि भी, जो कि लाभ को दिखाते हैं। मंगल के बाद हम राहु पे आ जाएं। राहु तेईस के बाद बदल जाएंगे। जब तक यहाँ पर है माता के स्वास्थ्य को ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पे जो राहु हैं यात्रा कराते हैं, जॉब बदल बदलता है, जॉब वगैरह बदल सकता है, यात्रा हो सकती है। माता से रिलेशन में थोड़ा सा खटास लाने की कोशिश कर सकते हैं। पिछले टाइम हो सकता है थोड़ा बहुत आपकी माता की तबीयत ऐसी रही हो या फिर आप आपका ट्रांसफ़र वगैरह हुआ हो, इस तरह का राहु कराते हैं। अब जो आपके लिए राहु आ रहे हैं बहुत अच्छी सौगात लेकर आए हैं, तो प्लीज़ वो वीडियो देखिएगा जिसमें राहु का जो मैंने बनाया है उससे आपको और भी ज़्यादा जानने को मिलेगा, जो बहुत इंपॉर्टेंट गोचर है। महापरिवर्तन राहु केतु का, शनि के बाद कोई गोचर महत्वपूर्ण है तो वो राहु का ही है।
शुक्र की अगर, राहु की अगर दृष्टियों की बात करें तो पंचम दृष्टि यहाँ पर हम बात कर चुके हैं, वही सास ससुर पर, लाइफ आफ्टर मैरिज पर, मतलब कि जीवन साथी के साथ उस पर आ रही है और वो सब सावधानी हमको रखनी है। अचानक से लाभ हो सकता है, फॉरेन से लाभ हो सकता है, फॉरेन चीज़ों से लाभ हो सकता है, विदेशी व्यक्तियों से भी मुलाकात हो सकती है, इंटरनेट के थ्रू भी कुछ ऐसा हो सकता है। दसम पर आ रही है तो बॉस के साथ थोड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग राहु कर सकते हैं, इल्यूजन बिना बात की बात पर जो है ही नहीं उसके ऊपर, या दूसरे कोई पीछे से षड्यंत्र जो आपकी गलती नहीं है तो उसको आप प्रेम से, बुद्धिमानी से, धैर्य से सुलझा सकते हैं और ईश्वर पे भरोसा रखें। आपके जो भी इष्ट हैं उसमें भरोसा रखें तो इष्ट की अगर कृपा होगी तो सब सुलझ सकता है, यकीन मानिए। बारह में घर पर जो दृष्टि है राहु की, तो यात्रा करा सकता है, हॉलीडेज करा सकता है, स्वास्थ्य के लिए खर्चा करा सकता है। कुछ खर्चे पिछली साल इस साल ऐसे रहे हों जिसकी आपने उम्मीद नहीं की थी, या फिर आय कम रही हो और खर्चा ज़्यादा हुआ हो राहु की वजह से। पर हालांकि अब वो फेवरेबल हो रहे हैं और समय कम बचा है तो खुशी की बात है, आनंद मनाइए और अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहिए। याद रखिए, दुखी व्यक्ति तो लक्ष्य की तरफ भी नहीं बढ़ सकता, जो खुद ही रो रहा है वो क्या लक्ष्य की तरफ बढ़ेगा। तो खुश होना, शांत होना है तो पहली चीज है, वो तो है ही। खुशी व्यक्ति एग्जाम दे पाएगा, खुशी व्यक्ति तैयारी कर पाएगा, खुशी व्यक्ति ही किसी से बात भी कर पाएगा। और तो और अगर किसी को सामान बेचने भी जाएंगे और आप खुश नहीं होंगे तो उसमें भी मुझे लगता है कि खरीदने वाले को मन, मन करेगा चलो दूसरे के पास जाते हैं। तो खुश रहना बहुत ज़रूरी है और उसके लिए ज्ञान का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब ज्ञान नहीं होता तो हमारा फोकस वहाँ होता है जहाँ होना नहीं चाहिए, वहाँ होता है जो हमारे पास नहीं है, और होना चाहिए जिस जो हमारे पास है पहले, ताकि हम खुश रहें। उसके बाद सेकंड गोल होना चाहिए जो हम चाहते हैं, तो ताकि हम खुशी खुश खुश उसकी तरफ जा सकें जो है। अगर उसका आपके पास ध्यान नहीं है तो जो नहीं है उसके पास भी आप नहीं जा पाएंगे। तो पहले तो थैंकफुल हों, खुश हों, और फिर हिम्मत से उस तरफ बढ़ें जहां आपको जाना है। रास्ता निकलेगा, रास्ता रास्ता जरूर निकलेगा। आप आगे बढ़ें तो सही, जहां तक रास्ता है वहां तक तो जाएं, आगे का रास्ता वहां से दिखाई देगा। ये बड़ी फेमस सेइंग है और बहुत हद तक सच है। कुछ लोग इस वजह से ही नहीं बढ़ते कि आगे का रास्ता ही नहीं दिख रहा, तो वो कहते हैं आगे रास्ता ही नहीं है तो आगे ही क्यों बढ़ें। बल्कि सच यही है कि रास्ता उन्हीं को मिलता है जो आगे बढ़ते हैं। बढ़ो तो।
बढ़िए तो वो हाथ थामने के लिए खड़ा हो, क्या पता, और आप हाथ ही नहीं बढ़ा रहे हैं तो फिर याद रखिएगा ये छोटी छोटी बातें हैं, पर छोटी बातें तो छोटी ही होती हैं, पर असर बड़े होते हैं, महत्व उनका बहुत होता है। उनको सुन लेने से और यूज में ना लाओगे तो छोटी ही रह जाएंगी। अगर आप जीवन में उतारना शुरू कर दीजिए और फिर कमाल देखिएगा, कमाल होता है, बिल्कुल होता है। तो देखिए हम राहु की सारी दृष्टियां देख ली। शुक्र की बात करें, शुक्र यहाँ पर अच्छे योग में है, धन पैसे के लिए अच्छा है आपका। अगर आप कलाकार हैं, चित्रकार हैं, आर्ट में हैं, इंडस्ट्री में हैं, ऐसी जहाँ मॉडल है, फैशन है, लड़कियाँ, औरतें, खूबसूरती, इस सब का है, या फिर डिजाइनिंग है किसी तरह की भी, चाहे वो कंप्यूटर डिजाइनिंग हो, चाहे इंजीनियर हो, पर वहाँ किसी तरह से किसी चीज़ को खूबसूरत बनाना हो तो आपका जो बुद्धि है वो बहुत अच्छा काम करेगी, लोग आपकी कार्य की सराहना करेंगे और कुछ अचानक लाभ भी हो सकता है। लॉटरी, सट्टा, इस चीज़ की चीज़ जो होती है स्टॉक मार्केट, उसमें भी आप किस्मत आजमा सकते हैं, जहाँ तक कि गोचर का सवाल है। हालांकि आखिरी डिसीजन बिना जन्म पत्री के एनालिसिस के आप नहीं ले सकते, पर ये संभावना है। बच्चों के बारे में बता ही चुका हूँ, बच्चे थोड़े रोमांटिक रहेंगे, बच्चे थोड़े, उनका मन थोड़ा इधर उधर भटक सकता है, वो अच्छी बात है, उसमें कुछ बुरा नहीं है, बस एक लिमिट होनी चाहिए और एक नॉलेज अगर आप उनको दें, ज्ञान उनको अगर देंगे तो सब अच्छा रहेगा, क्योंकि शनि की दृष्टि है ही। शनि बकरी है थोड़ा तीस तारीख तक, उसके बाद शनि भी मार्गी हो रहे हैं। सूर्य की बात करें, सूर्य सोलह तारीख तक छठे का स्वामी छठे में है, तो रोग ऋण शत्रु का विनाश होगा। अगर किसी से विवाद चल रहा है, कोई कोर्ट केस चल रहा है, कुछ ऐसा है, तो पॉजिटिव उसका निर्णय आपके पक्ष में आ सकता है सोलह तारीख तक। इसके अलावा स्वास्थ्य भी आपका सही रहेगा और अगर जन्म का ऐसा सूर्य होता है तो व्यक्ति कितनी भी मुसीबतें हों, होती हैं उसके जीवन में मुसीबतें, पर उन सबसे ऊपर उठता है, मेहनती होता है, योग्य होता है और वो शायद ज्योतिषी के पास जाता नहीं है क्योंकि वो अपने कर्म में ही लगा रहता है और एक नहीं तो दो, दो नहीं तो तीन, बहुत मेहनत करता है और काफ़ी बुद्धिमान भी होता है। यहाँ से सूर्य बारे में भाव को दिखाते हैं फॉरेन कंट्रीज़ में, बाहर विदेशों में जाकर भी वो काफ़ी धन कमा सकता है, या फिर आप भी जा सकते हैं सोलह तारीख तक अगर कोरोना अलाउ करता है तो। वेल, कोरोना का इलाज आने वाला है। केतु स्कॉर्पियो वृश्चिक में आ गए हैं, जो कि रिसर्च को दिखाता है, पीएचडी वगैरह को दिखाता है, नई इन्वेंशन को दिखाता है। तो वैक्सीन्स वगैरह जो आएंगी उसमें तेईस तारीख के बाद काफ़ी कह सकते हैं बहुत बड़ी परिवर्तन आने वाला है। हो सकता है कोई बहुत ही सक्सेसफुल वैक्सीन वगैरह आ जाए और धीरे-धीरे हम इस पर कंट्रोल पा लेंगे।
सूर्य जो है सोलह तारीख के बाद सप्तम में आ जाएंगे। अब छठे का स्वामी सप्तम में आएगा तो थोड़ा पत्नी का स्वास्थ्य का ख्याल रखें, उनके साथ लड़ाई झगड़े में ना आए, किसी बात को ईगो में ना ले जाएं। ऐसा ना हो कि आप इस चक्कर में लग जाएं कि कौन सही है। आपका फोकस ये होना चाहिए क्या सही है। अरे भाई कौन सही को क्या करना है, अगर वो भी सही हो जाती हैं या हो जाते हैं तो कोई कोई बुरी बात तो हो नहीं की, अच्छी बात हुई है। आप और वो अलग थोड़ी ना है। भगवान कृष्ण ने क्या कहा है, जो सबको मुझ में देखता है और मुझ में सबको देखता है वही मुझे सही देखता है। मतलब एक क्राइटेरिया है कि सब में ईश्वर का वास है, तो उस नज़रिए से देखिए कि मैं और वो बस दिखता है अलग अलग है, वो ऐसा ही व्यक्ति है, ऐसा ही आ, उसकी भी कुछ पसंद नापसंद है, आपकी भी कुछ पसंद नापसंद है, उसकी भी भावनाएं हैं, आपकी भी भावनाएं हैं। आपका जो भले ही आपकी पत्नी हो, दोस्त हो, उसको उतना ही रेस्पेक्ट दीजिए जितना आप अपने आप को देते हैं। उसकी गलतियों को ऐसे ही माफ़ कीजिए जैसे आप अपनी गलतियां, आपने क्या गलती नहीं की? अगर आपने अपनी बड़ी से बड़ी गलतियों को ऐसे माफ़ कर दिया कि भाई वहाँ तो ये था, वहाँ तो ये था, इस वजह से हुआ, तो दूसरे की फिर आप क्यों माफ़ नहीं कर पा रहे हैं? कीजिए। अगर रिश्तों को मजबूत करना है तो ये सीखना होगा। तो बाकी बुध आपके बहुत अच्छे हैं, जो मैंने कहा था, अगर आप इन दो चार बातों का ध्यान कर जाते हैं तो बहुत ही महत्वपूर्ण महीना हो सकता है। बुध भद्र नाम का महापुरुष योग बनाकर बैठे हैं और किसी की जन्म पत्री में होता है तो ऐसा व्यक्ति अपने बुद्धिमत्ता की वजह से, अपने भाषण देने की, अच्छा भाषण देने की, लोगों को मोटिवेट करने की, दिमाग की जो कैपेसिटी है उसकी प्लानिंग की, सेल्स में, मैनेजिंग में बहुत कमाल का राइटर हो सकता है, बहुत इंटेलिजेंट पर्सन होता है। और गोचर में भी ये सब बातें आपको आएंगी, आपका दिमाग बड़ा तेज़ी से काम करेगा, आप प्लानिंग अच्छा कर पाएंगे और बिजनेस में आपको काफ़ी हद तक अच्छा रहेगा। और अपने जीवन साथी से भी अगर आप कम्युनिकेशन करते हैं, कम्युनिकेशन गैप ना होने दें, तो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में बुध देव आपकी अवश्य सहायता करेंगे। तो अब एक तरह से हमने देखी सारे ग्रह कवर कर लिए, सारी राशियां और उनके एस्पेक्ट, दृष्टियां कवर कर ली और एक तरह सारी पिक्चर आपकी समझ में आ चुकी है। लगभग सब कुछ अच्छा है, कुछ चीज़ें हैं जिनका हमने ख्याल रखना है। इसके बाद मैं बहुत जल्दी, क्योंकि वीडियो बड़ा हो रहा है, मैं इस महीने के त्यौहार बता देता हूँ। बताना ज़रूरी है क्योंकि त्यौहार जीवन को खूबसूरत बनाते हैं, प्रेमपूर्ण बनाते हैं और जीवन को सुधारते भी हैं। और अगर मन से, दिल से, सच्चे मन से सभी के प्रति प्रेम को समझते हुए उनकी कहानियों को समझा जाए, व्रत किया जाए, तो उसका बड़ा लाभ भी होता है।
तेरह सितंबर को इंदिरा एकादशी है, सत्ताईस को पद्मनी एकादशी, एक तारीख को अनंत चौदस, अनंत चतुर्दशी कह सकते हैं। दो सितंबर को भद्रा पूर्णिमा है, जिनका चंद्रमा के लिए पूर्णिमा का व्रत होता है। एकादशी भगवान विष्णु, बृहस्पति और वैसे भी हमको उसका व्रत रखना चाहिए। भगवान शिव की पंद्रह तारीख को मासिक शिवरात्रि है, पंद्रह उनतीस को प्रदोष व्रत है। शिव जी का व्रत हम चंद्रमा के लिए रखते हैं, शनि के लिए रखते हैं, या फिर कोई भी दोष हो उसमें शिव जी की पूजा की जा सकती है। जो रुद्राभिषेक होता है उसका थोड़ा सा अलग अलग तरह का ये होता है, अगर ये दोष है तो इस चीज़ से, ये दोष है तो इस चीज़ से, पर मेनली तो भावना है, भक्ति है, अगर उसमें दम है, अगर वो दिल से कर रहे हैं तो अवश्य लाभ होगा। सत्रह तारीख की अमावस्या है, जिसको पितृदोष होता है, राहु केतु की कोई प्रॉब्लम होती है, शनि की, तो पितृदोष के लिए अमावस्या बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके इस महीने का बहुत इंपॉर्टेंट है। और सोलह तारीख की कन्या संक्रांति है। संक्रांति का व्रत भी बहुत महत्वपूर्ण होता है आध्यात्मिकता के लिए। अगर कुंडली में कुछ इस तरह का दोष है जिससे व्यक्ति की शादी नहीं हो पा रही है, स्त्री का श्राप है, कुछ इस तरह का है, चूंकि वो आपके सप्तम भाव में पड़ रही है संक्रांति, तो इस संक्रांति से अगर मंत्रों का जाप किया जाए चालीस दिन तक, आप खुद ही कर लेंगे, पंडित जी की ज़रूरत नहीं है उसमें। आप जितने मन से करेंगे शायद जो पंडित जी ना कर पाएँ, इसलिए ये और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि खुद ही किया जाए, तो उस केस में ये बड़ा काम करता है, महत्वपूर्ण है। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करता हूँ। मुझे आशा है आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि और लोग देख पाएँ। घंटी वाला जो बटन है वो दो, वो जो है दबाना मत भूलिएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दिया है फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, ट्विटर का। आपका सपोर्ट बहुत महत्वपूर्ण है, so please follow, please like. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।